सभी भैया बहनों को नमस्ते। आज हम सभी भैया बहन कक्षा-प्रथमा के पर्यावरण अध्ययन विषय में अध्याय एक पेड़ देते मीठे फल भाग दो का अध्ययन करेंगे। पेड़ हमेशा हमें मीठा फल देते हैं। पेड़ों से जो फल प्राप्त होते हैं, हम उन्हें खाकर तथा हमारे जो आसपास की जो नदियाँ हैं, उनका शीतल ठंडा जल पीकर हमारे शरीर में बल आता है, ताकत मिलती है और धरती माता जो हमें सहारा देती है, हम उस पर पल करके बड़े हुए हैं और उस पर खेलते कूदते हैं। जो ऊपर जो आपको नीला आकाश दिखाई दे रहा है, ये हमारे ये हमारे छाते के समान हमारी रक्षा करता है और सूर्य आपको रोज सवेरे पूर्व दिशा में उगता है और उनकी किरणों से हमको नया जीवन मिलता है, रोशनी मिलती है और सारे जगत में हलचल होती है। जो ये ठंडी मस्त हवा चलती है, इसमें हम झूमते हैं, सुगंधित फूलों के संग डोलते हुए, कल कल करते हुए झरनों के साथ हम सदा उछल कूद करते रहते हैं। पाठ के अभ्यास प्रश्नोत्तर सभी भैया बहन करेंगे। कक्षा कार्य के अंतर्गत अपनी अभ्यास पुस्तिका में ये निम्न प्रश्नोत्तर लिखेंगे। कार्य का प्रश्न संख्या एक, पेड़ हमें क्या देते हैं? उत्तर, पेड़ हमें मीठे फल देते हैं। कक्षा कार्य का प्रश्न संख्या दो, नदियाँ हमें क्या देती है? नदियाँ हमें शीतल जल देती है। प्रश्न संख्या तीन, शरीर में बल कैसे आता है? शरीर में बल फल खाने और जल पीने से आता है। प्रश्न संख्या चार, हमें सहारा कौन देती है? हमें सहारा धरती माता देती है। प्रश्न संख्या पाँच, जग में हलचल किससे होती है? जग में हलचल सूरज की किरणों से होती है। आज का गृह कार्य जो भैया बहन अपनी अभ्यास पुस्तिका में घर से करेंगे। गृह कार्य का प्रश्न संख्या एक, किसके संग डोले हम? प्रश्न संख्या दो, किसके संग झूमे हम? और प्रश्न संख्या तीन, किसके संग उछल कूद करें हम? सभी भैया बहन गृह कार्य का कार्य घर से करेंगे। धन्यवाद।